नमस्कार दोस्तों, आज मैं एक महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करना चाहूँगा। कोविड से निपटने के लिए लॉकडाउन नहीं, बल्कि टीका लेना ज़्यादा प्रभावी माना जा रहा है। ब्रिटिश के वैज्ञानिक प्रोफेसर नील पियर्सन का यह कहना है। हालांकि उन्होंने यह भी कहा है कि लॉकडाउन कुछ हद तक कोरोना संक्रमण को रोकता है, लेकिन सबसे ज़रूरी बात यह है कि लोगों को टीका लेने की सलाह उन्होंने दी है। उन्होंने यह भी बतलाया कि तीसरी लहर डेल्टा लेकर आने वाला है, जो काफ़ी खतरनाक है। इससे बचने के लिए टीका ही ज़्यादा प्रभावी माना जा रहा है, क्योंकि अभी देखा जा रहा है कि अमेरिका में तेज़ी से संक्रमण फैल रहा है। उन्होंने यह भी बताया कि जो व्यक्ति पहले कोरोना संक्रमित हुए और अभी तक टीका नहीं लिए, उन्हें भी संक्रमण होने का खतरा है। इसलिए आवश्यकता इस बात की है कि लोगों को दूरी बनाकर रहना और टीका लेना ज़रूरी है, जिससे विश्व को इस महामारी से बचाया जा सके, क्योंकि अभी भी देखा जा रहा है कि स्थिति अच्छी नहीं है, लगातार संक्रमण फैल रहा है। धन्यवाद।